पार्टी से टिकट देकर इस सदन को रिप्रेजेंट करने का कभी मौका नहीं दिया, वो दिया है। तो भाजपा गवर्नमेंट ने और हमारे आदरणीय NarendraModi जी ने ये सभी को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। जितने भी लोग आरक्षण की बात कर रहे हैं, हम, हमें तो गर्व महसूस होता है जब ये नंबर्स यहाँ पर देखते हैं। सर, मोदी जी पर बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग बातें कही हैं, उसके अलावा मैं ये चीज बोलना चाहूंगी, कपड़ा, रोटी और मकान और स्वास्थ्य और हेल्थ के ऊपर अगर किसी ने इस देश में पहली बार प्रधानमंत्री जी ने ग्राउंड पे जाकर लोगों से बात कर कर, चर्चा कर कर, वो एम्स को रिलेटेड हो या अपने आवास को रिलेटेड हो या किसान के, अ, अ, निधि के लिए हो या किसान को कर्ज माफी के लिए हो या विद्यार्थियों के स्कॉलरशिप से लेकर हो या विद्यार्थियों के साथ स्पोर्ट्स में हो, क्रीड़ा क्षेत्र में हो, हर क्षेत्र को अंडरलाइन करके इस देश के प्राइम मिनिस्टर जी ने ये देश का हर व्यक्ति आगे बढ़ना चाहिए, ना कि पॉलिटिकल बैकग्राउंड को बिलोंग करने वाले लोगों को आगे बढ़ाने का काम उन्होंने नहीं, उन्होंने एक काम किया है जो जरूरतमंद है, जिन्हें आवाज नहीं उन्हें आवाज देने का काम किया है, किसानों को कर्ज माफी करके उन्हें आगे बढ़ाने का काम किया है, किसानों को वर्षाना जो छह, छह हजार रुपया दिया वो देकर उनको मदद करने का काम किया है, हेल्थ सेक्टर में और एम्स देकर, मेडिकल कॉलेजेस देकर, अब आने वाले समय में प्रेसिडेंटल स्पीच में जो नर्सिंग, अ, कॉलेजेस देकर आने वाले समय में सिस्टर ब्रदर्स को और उपलब्ध कराने के लिए उनके लिए जो फैसिलिटी दी जा रही है, जॉब्स अपॉर्चुनिटीज बनाई जा रही हैं, उन्हें भी ध्यान रखना चाहिए। सभी ऑपोजिशन वाले जब भी बोलते हैं तो यही चीजें टारगेट करते हैं कि मोदी जी को किस पॉइंट पे पकड़ना है, किस पॉइंट पे नहीं बोलना है। सर, मैं आपको इतना बताना चाहूंगी कि डिजिटल आज देश में अगर कोई लाया है तो ठेले वालों से लेकर, भाजी वालों से लेकर, बड़े व्यापारियों से लेकर, प्राइवेट सेक्टर में लेकर डिजिटल अगर कोई नॉन लोगों में कराए, रूरल एरिया में भी लोड गाड़ियों पे, ठेल, ठेलों पर आज क्यूआर कार्ड करके स्कैन करके आप पचास रुपए, बीस रुपए देना भी अगर किसी ने इस देश को सिखाया है तो वो मोदी जी ने ही सिखाया है। टैक्स ईमानदारी से अगर भरना है, अगर वो किसी ने सिखाया तो हमारे मोदी जी ने ही सिखाया है। सर, हमारे महाराष्ट्र में तैंतीस महीने की गवर्नमेंट थी, सरकार थी। आमचे महाराष्ट्रामध्ये तैंतीस महीने सरकार में हनुमान जी का नाम लेना और राम जी का नाम लेना बहुत बड़ा गुनाह था, पर आज हमारे डिप्टी सीएम साहब, हमारे उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री शिंदे साहब की सरकार में जो राम का नाम लेगा, जो हनुमान का नाम लेगा, वो देशभक्त होगा, उनका सत्कार हमारे महाराष्ट्र में होता है। आज वो सरकार है। सर, प्रेसिडेंटल स्पीच में जेल का अनुभव है सर मुझे चौदह दिन का। ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने उद्धव, उद्धव ठाकरे जी की गवर्नमेंट ने मुझे जेल में डाला था, तभी जब गरीब लोग वहां पर जो कोई कारण से अरेस्ट हुए हैं या उनकी बेल हो चुकी है, पर बेल बॉन्ड भरने के लिए जिनके पास पैसे नहीं है उसका भी प्रावधान या इस समय हमारे प्रेसिडेंटल स्पीच में उन्होंने बताया है। वो सच में जेल में अगर देखेंगे तो बहुत ज्यादा तकलीफ में वो महिलाएं उस जेल में रहती हैं जिनके पास पांच हजार बेल बॉन्ड भरने के लिए नहीं है या दस हजार रुपए बेल बॉन्ड भरने के लिए नहीं है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जी का नारा है, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। इस तरीके की सोच रखने वाले पहले प्रधानमंत्री हमारे देश को मिले हैं। सर, कई लोग भारत जोड़ो निकले थे सर, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि हम देश के युवा एज ए रिप्रेजेंटेटिव है, ये बोलना बहुत जरूरी है। कई लोग भारत जोड़े निकले थे। मुझे बताइए, भारत के इस देश के लोगों ने कभी भारत को टूटने दिया? कभी टूटने नहीं दिया। जो जोड़ने निकले थे ना, कोई चीज टूटी नहीं तो उसे जोड़ने कैसे निकल सकते हैं? ये पहला प्रश्न उनको मेरा है सदन के माध्यम से। मुझे आपको बोलना है सर, जिस कश्मीर में लाल चौक पे जाकर इन्होंने अपने भारत जोड़ो का समापन किया, उस क्षेत्र में जाके इतने स्वाभिमान से ये समापन कैसे कर सकते थे? अगर हमारे गृह मंत्री ने 370 इस सभागृह में लाया नहीं होता और 370 हटाया नहीं होता तो इतने स्वाभिमान से ये जाकर अपना भारत जोड़ो का समापन वहां नहीं कर सकते। सर, Sir बहुत जरूरी है सर, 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 मुझे ऑपोजिशन के कई लोग, मुझे बताइए, देश के बड़े बिजनेसमैन, व्यापारियों को, टाटा हो या अंबानी हो या अडानी हो, ये कितने लोगों को रोजगार इनके माध्यम से इस देश के मिला है?
thank you.
मुझे ऑपोजिशन को एक प्रश्न पूछना है, ये एक उंगली अगर ये प-, जो आज सरकार में उनके ऊपर दिखाते हैं तो इन्होंने ये याद रखना चाहिए कि चार उंगलियां इनके तरफ रहती हैं। अगर इनके घोटाले अगर किसी ने निकाले तो अंक खत्म हो जाएंगे, पर इनके घोटाले समाप्त नहीं होंगे। सर, ये चीज ऑपोजिशन ने याद रखनी चाहिए। जो काम करता है गलतियां उनसे ही होती हैं। आपने ना कभी काम किया, ना लोगों के लिए कभी प्रयत्न की, ना लोगों के लिए कभी जॉब्स अपॉर्चुनिटी कैसे आएगी देश में, उसके लिए काम नहीं किया।
जी
सर, सर लास्ट 2 मिनट सर, जस्ट
बस समाप्त कीजिए, समाप्त कीजिए, एक मिनट में समाप्त कीजिए।
सर, 2014 के पहले सर राजस्थान आपको जिस तरीके से प्यारा, हमें भी हमारे राजस्थान पे उसी तरीके से बहुत ज्यादा प्यार है।
बैठिए बैठिए
2014 से पहले सर पाकिस्तान का परिस्थिति अगर देखते थे तो सरकार उन्हें मदद करती थी। वो पाकिस्तान हमारे देश का नमक खाता था और आतंकवादी हल्ले हमारे देश पे करते थे। पर 2014 के बाद मोदी जी ने उनकी भाषा में उनसे बोलना सिखाया कि जिस भाषा में तुम सीखोगे उस भाषा में तुम्हें सिखाएंगे। उस तरीके से आज हमारे मोदी जी काम कर रहे हैं।
जी,
मुझे लगता है प्रेसिडेंटल स्पीच के ऊपर सभी ने अपने अपने अलग राय, अपने अपनी विचार रखी हैं।
ठीक है।
मैं फुल हार्टेड हमारे आदिवासी क्षेत्र के आदिवासी महिला जो प्रेसिडेंटल हैं, आज प्रेसिडेंट हैं, उनके स्पीच के ऊपर आपने मुझे बोलने का मौका दिया। मैं दिल से मेरे आदिवासी भाई बहनों की तरफ से इस सदन का, मोदी जी का और सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
सभा की कार्यवाही।
कास्ट सर्टिफिकेट का इशू है सर, Sir two minutes, it's I know हम समर्थन करने के लिए खड़े हैं, पर आदिवासियों की प्रॉब्लम है, अगर समाज को आदिवासी ट्राइबल में लाके उन्हें न्याय देने का काम कर रहे हैं तो उनको जो सुविधाओं से वंचित है उन्हें यहाँ पर रखना हमारा कर्तव्य है। तो मुझे लगता है कास्ट सर्टिफिकेट का जो इशू होता है, उन्हें उतने दूर से हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आके डीएम से मिलकर चप्पलें घस जाती हैं, तभी भी उन्हें उनकी कास्ट सर्टिफिकेट वैलिडिटी मिलती नहीं है। तो ये छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स अगर हम सॉल्व कर पाएंगे तो मुझे लगता है हमारे आदिवासी भाई बहनों को बहुत न्याय दे पाएंगे। मैडम मंत्री महोदय यहाँ पर बैठे हैं, उनका पुनर्वसन मैडम, पुनर्वसन जब भी हम वहां पे करते हैं, पहले तो हमारे लोग आदिवासी जंगल छोड़कर बाहर सिटी में आने के लिए तैयार नहीं है। अगर वो जंगल छोड़कर प्लेन पट्टे में आते हैं तो उनको जो राइट्स देना चाहिए, घर छोड़ने का जो मुआवजा देते हैं वो 10 लाख रुपए देते हैं, और शहरों में 10 लाख रुपए में आज कहीं पर भी किसी को भी रहना बहुत मुश्किल है। तो उसके लिए पुनर्वसन की जो राशि रहती है उसे डबल ट्रिपल करके उन्हें सुविधा उस चीज की भी देनी चाहिए, तब जाके वो अपने घर, अपना जंगल, अपना प्यार छोड़कर वो शहरों में आएंगे। तो उसके लिए भी हम लोगों ने सोचना चाहिए मैडम। और मेडिकल इश्यूज बहुत ज्यादा हैं जो मैंने बताए हैं, और फार्मर्स के issue, last one minute sir, just one minute. किसानों के मुद्दे हैं मैडम। जब ट्राइबल क्षेत्र में हम जब रहते हैं तो वहां पर जितनी भी जगहें हैं वो फॉरेस्ट में आती हैं। फॉरेस्ट से हमको वो दी गई हुई जगहें कि यहाँ पे रहना बसरा करने के लिए आपको इतनी जगह हम देते हैं और उसमें आप खेती कर सकते हैं, पर वो खेतियों का फॉरेस्ट को लगा है करके वाइल्ड एनिमल्स का इतना बड़ा प्रभाव, प्रभाव रहता है कि काम करने के बाद, वहां पे बुआई करने के बाद हमें वो चीज हाथ में लगती नहीं, क्योंकि वाइल्ड एनिमल्स पूरे जानवर खा लेते हैं। तो मुझे लगता है ये सब चीजों का भी निपटारा करना चाहिए। पर मंत्रिमंडल जब भी ट्राइबल को लेकर यहाँ पे जो भी बिल लाते हैं, हम उसके साथ में हमेशा खड़े हैं, क्योंकि ट्राइबल आदिवासी लोगों को, क्षेत्र में रहने वाले लोगों को न्याय मिलना ही चाहिए, क्योंकि उन्हें ग्रोथ देने वाला ये पिछले 8 वर्षों में जितनी ग्रोथ ये प्राइम मिनिस्टर जी के मंत्रिमंडल द्वारा और प्राइम मिनिस्टर के द्वारा दे सकते थे, मुझे लगता है उससे कहीं ज्यादा आप लोग दे रहे हैं।